नमस्कार, मेरा नाम है कपिल और Crypto Bar में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। तो थंबनेल आपने देख लिया होगा कि आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो Dogecoin के लिए है। जिन लोगों ने ऑलरेडी Doge को बाय किया हुआ है या जो लोग कंफ्यूज हैं कि Doge को बाय करें या ना करें, और अगर करें तो किस प्राइस पे करें और सेल करें तो किस प्राइस पे करें, तो ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाली है। तो वीडियो को बड़े ध्यान से देखना। चैनल को पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर देना। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो। तो देखिए, Dogecoin अभी फ़िलहाल आठवें नंबर पे चल रहा है कॉइन मार्केट कैप के हिसाब से, और अगर यहाँ पर हम इसकी वॉल्यूम देखें तो 60% के करीब इसकी वॉल्यूम अप हुई है लास्ट 24 आवर्स में। और यहाँ पर अगर हम इसकी मैक्सिमम सप्लाई देखें तो अवेलेबल नहीं है, और टोटल सप्लाई जो है इसकी यहाँ पे आप देख सकते हैं 132.67 billion total supply, maximum supply available नहीं है। अगर इसकी हम एक बार पास्ट की बात करें कि ये लॉन्च कब हुआ था, तो लगभग मेरे हिसाब से 2013 में ये कॉइन, हाँ 2014 में ये कॉइन लॉन्च हुआ था। और तब से लेके अब तक अगर इसका हम एक बार ग्राफ चेक करें यहाँ पे ऑल, तो देखिए ये जब लॉन्च हुआ था तो बहुत स्लोली स्लोली इसमें हल्की फुल्की ग्रोथ हुई, और जो असली ग्रोथ होना स्टार्ट हुई वो 2020 में हुई, जब एलोन मस्क ने इसके लिए ट्वीट करने स्टार्ट किए। बहुत ज़बरदस्त तरीके से इसमें ऊपर की तरफ उछाल आया और उस समय बहुत सारे लोगों ने इसमें बहुत बड़ी अर्निंग की। और जिन लोगों ने इसको ऑलरेडी यहाँ के प्राइस पे कहीं बाय किया हुआ था, जब इसका प्राइस एक रुपये से भी कम का था, तो उन लोगों ने इसमें बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉफिट कमाया। और बहुत से लोग तो ऐसे भी थे जिनको जिन्होंने Dogecoin को लगभग 20 पैसे या लगभग 10 पैसे के आसपास भी बाय किया हुआ था, ठीक है। और बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जिन्होंने उससे भी ज़्यादा कम प्राइजेस पे इसको बाय किया हुआ था। और जब ये स्पाइक लगाना इसने स्टार्ट की तो उन लोगों ने इसको सेल करके बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट गेन किया। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने जब ये नीचे की तरफ धीरे धीरे उतरा तो सोचा कि ये और ऊपर जाएगा, यहाँ पे बाय किया, यहाँ पे बाय किया, यहाँ पे बाय किया, यहाँ पे बाय किया। इस तरीके से बहुत सारे लोगों ने इसको बाय किया हुआ है। तो अब फ़िलहाल जो इसका प्राइस चल रहा है वो कॉइन मार्केट कैप के हिसाब से अगर देखें तो इसको मैं एक बार आईएनआर में करता हूँ, लगभग आठ रुपये छप्पन पैसे के आसपास का इसका प्राइस चल रहा है, ठीक है। ट्वेंटी फोर आवर्स में अगर इसका लोएस्ट देखें तो सात रुपये बाईस पैसे और मैक्सिमम इसका जो प्राइस गया है ट्वेंटी फोर आवर्स में वो गया है एट पॉइंट सिक्स नाइन, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल आठ रुपये पचपन पैसे इसका प्राइस चल रहा है। तो अभी देखना यह है कि इसको कहाँ पर बाय करना है। तो देखिए बहुत सारे लोगों ने इसको ऑलरेडी बाय किया हुआ है और बाय करके होल्ड भी किया हुआ है। बहुत सारे लोगों ने इसमें काफ़ी अच्छी अर्निंग भी कर ली है ऑलरेडी।
तो यहाँ पर फ़िलहाल इसमें पिछले कुछ दिनों से बढ़िया स्पाइक आ रही है और पिछले कुछ दिन पहले का अगर चार्ट देखें, जब ट्विटर वाला केस हुआ था, जब एलोन मस्क ने ट्विटर बाय कर लिया था, तो भी इसमें लगभग डेढ़ सौ परसेंट के आसपास की स्पाइक आई थी, 168%। और उसके बाद ये थोड़ा सा यहाँ पे नीचे गया, यहाँ पे इसने मूविंग एवरेज मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया और फिलहाल इसमें काफ़ी अच्छा पंप आ चुका है पिछले चार पाँच दिन में। ये देखिए लगभग पचास परसेंट के आसपास का पंप इसमें ऑलरेडी आ चुका है। तो जो लोग इसको नीचे के प्राइस पे बाय करते गए वो अभी भी फ़िलहाल प्रॉफिट में है। जिन लोगों ने इसको ऊपर के प्राइस पे बाय किया हुआ है वो अभी वेट कर रहे हैं कि कब इसका प्राइस ऊपर पहुंचे और उन लोगों का जो लॉस है वो रिकवर हो। तो देखिए जो लोग नई बाइंग करना चाह रहे हैं उनके लिए अभी भी बहुत बढ़िया मौका है, बहुत सुनहरा मौका है। अभी भी किसी भी प्राइस पे डॉज को बाय किया जा सकता है। ठीक है, अब न्यू बाइंग वालों को मैं ये बताना चाहूँगा कि मान लीजिए आप लॉन्ग टर्म के लिए थोड़ा सा इन्वेस्ट करना चाहते हैं दो तीन साल, तो ये जो कॉइन है Dogecoin, ये आपके लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकता है, क्योंकि ट्विटर ऑलरेडी बाय कर लिया है और ट्विटर आप सभी जानते हैं कि सोशल मीडिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है ट्विटर। ठीक है, और ट्विटर एलोन मस्क ने बाय कर लिया है और एलोन मस्क का जो मेन क्रिप्टो कॉइन है वो Dogecoin है और आने वाले भविष्य में Dogecoin के साथ एलोन मस्क कुछ भी कर सकते हैं। तो इसको बाय करना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे का सौदा आप लोगों के लिए होने वाला है। अभी तक मैं कभी भी किसी भी वीडियो में आपको नहीं बोलता था, लेकिन जब से एलोन मस्क ने ट्विटर बाय कर लिया है तब से Dogecoin का भविष्य मुझे और ज़्यादा उज्जवल यहाँ पे नज़र आने लगा है। पहले तो क्या होता था कि डॉज में ट्वीट कर दिया और डॉज पंप हो गया, पहले तो बस इतना ही था, लेकिन अब डॉज का यूज़ केस भी हो सकता है। ट्विटर में जो भी कुछ पेमेंट सिस्टम लगेंगे, अगर क्रिप्टो के थ्रू लगे तो वो Dogecoin के थ्रू लग सकते हैं, या टेस्ला जो कंपनी है अगर वहाँ पर भी इन्होंने Dogecoin को एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया तो भी Dogecoin के जो प्राइजेज है वो आसमान को छू सकते हैं। तो अब डिपेंड आप पे करता है कि अगर आप लोगों ने अभी तक डॉज बाय नहीं किया है और आप लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं क्रिप्टो में, तो अभी फ़िलहाल आप Dogecoin को सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप फ़िलहाल इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से अभी देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पंप है ऑलरेडी, तो आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए इसके नीचे आने का। अगर ये वापस से 0.89 के आसपास आता है तो लगभग आधी अमाउंट आप इस पर यहाँ पे फ़िलहाल इन्वेस्ट कीजिए, ठीक है, और फिर इसका वेट कीजिए यहाँ पर आने का। अगेन अगर 0.58 या 0.06 की रेंज में अगर Dogecoin आपको मिलता है तो आप पूरी पूरी अमाउंट इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा आपके लिए गोल्डन चांस रहेगा। अब बात आती है कि सेल कहाँ पे करना है और कब करना है। तो देखिए इसमें अभी फ़िलहाल Dogecoin एक ऐसा कॉइन हो चुका है कि कभी भी पंप इसमें आ सकता है। ठीक है, अभी आप देख रहे हैं कि लगभग 24 घंटे में 17-18 परसेंट के करीब इसमें फिर से पंप आया है और यहाँ से अगर चार पाँच दिन का देखें तो 50 परसेंट के आसपास ये पंप हो चुका है। और ये वाला जो पंप था लगभग 170 परसेंट के आसपास का पंप था, जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। तो ये कॉइन अभी फ़िलहाल ऐसा हो चुका है कि इसमें कभी भी कितना भी पंप आ सकता है। तो अगर आप लोग थोड़ा सा लॉन्ग टर्म होल्डिंग चाह रहे हैं, बढ़िया कॉइन चाह रहे हैं, तो फ़िलहाल Dogecoin सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो सकता है। और ऑलरेडी बहुत सारे लोगों ने बाय भी किया हुआ है और कुछ लोगों ने तो इसको यहाँ से बाय करना स्टार्ट किया था और फिलहाल यहाँ पे बाय करते करते उनका प्राइस बहुत ही बढ़िया तरीके से एवरेज हो चुका है। तो जिन लोगों ने यहाँ पे कहीं ऊपर की तरफ बाय किया हुआ है और प्राइस एवरेज करना चाहते हैं तो एक बार और इसके नीचे आने का वेट करें। अगर नहीं एवरेज किया है तो वहाँ पे आप प्राइस भी एवरेज कर सकते हैं। अभी देखिए बात आती है कि सेल कहाँ कहाँ पे करना है। तो ये इसका डेली का चार्ट हमने लिया हुआ है। तो मेरे हिसाब से Dogecoin अपना जो ऑल टाइम हाई है वो सभी क्रिप्टो कॉइन्स में सबसे पहले तोड़ने वाला कॉइन बन सकता है। ठीक है, जितने भी क्रिप्टो कॉइन हैं सब अपने ऑल टाइम हाई से बहुत ज़्यादा दूर है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ही कुछ ऐसी न्यूज़ आती है, कोई भी पॉजिटिव न्यूज़ जो ट्विटर के साथ हो सकती है या टेस्ला के साथ हो सकती है, अगर क्रिप्टो से रिलेटेड वो न्यूज़ हुई तो Dogecoin में सबसे पहले पंप आएगा। और जैसा कि आप देख ही रहे हैं कि पिछले कुछ समय से Dogecoin को पंप करते आ रहे हैं एलोन मस्क। तो मेरे हिसाब से अगर आप लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फ़िलहाल Dogecoin मुझे सबसे ज़्यादा बेटर और सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल कॉइन दिखाई दे रहा है यहाँ पे, जो भविष्य में बहुत अच्छा प्रॉफिट आप लोगों को दे सकता है। ठीक है, इसके अलावा इथेरियम भी है, बीएनबी भी है और, और बहुत सारे कॉइन्स हैं जिनमें आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं। लेकिन अगर आप डॉज में इन्वेस्ट करेंगे तो आपका जो प्रॉफिट है वो बहुत तेज़ी के साथ इंक्रीज़ होने वाला है। तो अब हम देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ पर आपको सेल करना है, यानी कि अगर आप बाय कर चुके हैं या बाय करने वाले हैं तो आपको टारगेट कौन कौन से लगाने हैं। तो देखिए ये Dogecoin का डेली चार्ट है। मैं सबसे पहले ये सब ड्राइंग हटा देता हूँ। देखिए अभी फ़िलहाल ऐसा भी नहीं है कि प्राइस लगातार यहाँ से ऊपर जाए और ऐसा भी नहीं है कि एकदम से नीचे गिर जाएगा। ठीक है, क्योंकि Dogecoin काफ़ी मजबूत कंडीशन में अभी आ चुका है, एकदम से डंप होना इसका मुश्किल है। और यहाँ पे अगर हम टी एस I देखें, ये जो एक इंडिकेटर है हमारे पास ट्रू स्ट्रेंथ इंडेक्स, इसको अगर देखें तो यहाँ पे ये डेली में क्रॉस ओवर दिखा रहा है। इसके हिसाब से तो प्राइस ऊपर जाना चाहिए, लेकिन मेरे हिसाब से थोड़ा सा करेक्शन यहाँ पे आ सकता है, क्योंकि बोलिंगर बैंड की अपर लाइन को इसने क्रॉस कर दिया है, तो थोड़ा सा करेक्शन Dogecoin में आ सकता है। तो अगर आप लोग बाय करना चाहते हैं तो एक करेक्शन का वेट करें, नीचे की तरफ प्राइस आए तो बाय करें। ठीक है, अब जिन लोगों ने ऑलरेडी बाय किया हुआ है उनको अगर टारगेट चाहिए तो यहाँ पर आपका फर्स्ट टारगेट ये रहा, जो कि करंट प्राइस से लगभग 38% का है। ठीक है, अब ये लॉन्ग टर्म वालों के लिए मैं टारगेट बता रहा हूँ, तो जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए डॉज को बाय कर चुके हैं या करने वाले हैं वो प्लीज़ ये टारगेट नोट कर लें। दूसरा जो टारगेट है 0.20 के आसपास का है, जो करंट प्राइस से लगभग 95 परसेंट का है। और तीसरा टारगेट हम यहाँ पे लगाएंगे जो कि करंट प्राइस से देख लेते हैं कितना है, लगभग 230 परसेंट। और लास्ट टारगेट आप लगा सकते हैं इसका ऑल टाइम हाई जो कि इसके करंट प्राइस से लगभग साढ़े पाँच सौ परसेंट का है। और लास्ट टारगेट आप यहाँ पर लगा सकते हैं ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन फोर। तो ये इसके लॉन्ग टर्म के टारगेट हैं। आप ये मत समझ लेना कि ये जो टारगेट मैंने दिए हैं दो तीन दिन में या दो तीन महीने में ये क्रॉस कर देगा, नहीं, आपको इसमें काफ़ी समय लग सकता है। बुल मार्केट का आपको वेट करना होगा, लेकिन उसके लिए मार्केट का पॉजिटिव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि मार्केट नीचे गिर रही है और Dogecoin ऊपर जा रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। मार्केट अगर स्टेबल रहती है या मार्केट थोड़ा सा ऊपर की तरफ जाती है तो Dogecoin में हमें बहुत अच्छी स्पाइक्स देखने को मिल सकती है। ठीक है, तो आप बाय करने से पहले थोड़ा सा अपना रिसर्च भी करें, अगर आपको ठीक लगे तो ही आप लोग इन्वेस्ट करें। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपके लिए हेल्पफुल होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना कि आपके पास Dogecoin अगर हैं तो कितने हैं। तो समय देने के लिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।